सूप्रभाद बच्चों कैसे हैं आप सभी मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे और घर पेमन से पढ़ाई कर रहे होंगे मैं कुमारी प्रियंका आ गई हूँ कक्षा तीन की हिंदी लेकर बच्चों आज हम पाठ तीन के प्रशनोतर करने जा रहे हैं च खूब जोर शोर से सफाई होती है बच्चों आप लोगों को बताना है कि आपके घर में किन-किन मौकों पर सफाई की जाती है उदारन के तौर पे मैंने भी उत्तर दिया है आप अपने मन से भी इसका उत्तर लिख सकते हैं ठीके तो बच्चों होली दिपावली एद क्रिस या फिर किसी अन्यतियोहारों पर हमारे घर में काफी साफ सफाई होती है है ना इन मौके पे हमारे घर के जितने भी समान होते हैं उन्हें हटा करके अच्छे से साफ सफाई की जाती है ठीक है अब जो अगला प्रश्ट है वो है कि ये मौके खास क्यूं है ये मौके खास क् important क्यों है क्योंकि इस दिन हमारे घर कई सारे लोग आते हैं ना बहुत सारे महमान आते हैं तो आप इसका उतर लिख सकते हैं कि ये मौके खास इसलिए है क्योंकि कई महमान हमारे घर आते हैं है ना चलिए अब जो अगला प्रश्ण हमारा वो देखते हैं अगला प्रश्ण है सफाई से जुरे शब्दों को लिखें यानि जो शब्द सफाई से जुरे हैं उन शब्दों को आपको लिखना है चार शब्दों को लिखना है तो बच्चों आप लिख सकते हैं पोशना, रगरना, धोना, बुहारना है ना? ये सारे शब्द किसे जो रहे हैं बच्चों सफाई से तो इस प्रकार से आप इन सभी प्रशनों का उत्तर अपनी कौपी में लिखेंगे इसको याद भी करेंगे आज आपने क्या क्या सीखा आपने जाना कि किन किन मौकों पर हमारे घर में सफाई की जाती है तो बच्चों किसी त्योहार के पर है ना जैसे दिपावली, होली, ईद, दश्यहरा, क्रिस्मस इन सभी त्योहारों उपर हमारे घर में खूब जोरो-जोरो से शफाई की जाती है और ये मौके क्यों खास होते हैं क्योंकि इस दिन कई गेस्ट हमारे घर आते हैं बहुत सारे महमान हमारे घर आते हैं इसलिए भी ये मौके खास होते हैं ठीके बच्चों, आज के लिए इतना ही तब तक के लिए पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए Keep study, Thank you so much